दोस्तों हम कोई भी financial advisor या financial expert नहीं है इस वीडियो को देखने से पहले आपको बता दे कि इस वीडियो में दे गई सारी जानकर इंटरनेट के दुरू ली गई है और यह सारी सारी हमारी person research study है इस वीडियो में sponsor content भी हो सकता है तो जो भी आप investment करें उससे पहले आपको यही सर management purpose clip बनाया गया है है हलो दोस्तों मैं हूँ प्राइशाज सभी का स्वाइब करता हूं कि टो वाइल को फ्रेश वीडियो के अंदर तो दोस्तों आप सभी किसा अमने फिर से हजिर हूं यहां पर लेकर बिट्कॉम आनिस की सारी सारी ताज अप्टेट आज भी दोस्तों हम तो करने वाले हैं technical analysis को साते यहां पर देखने वाले हैं धेर सारी क्योट इसको और जो मैंने अपर thumbnail के उपर लगाया है कि क्यों अगले एक महीने के अंदर या एक महीने बाद से आपर बिट्रॉन का बूलरन स्टार्ट हो सकता है और वहां पर फोर लैक डॉलों को टच कर स सकता है उन सबी चीजों के बारे में जानेंगे अच की इस वीडियो के अधर जो कि बेसिकली आपको बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग यहां पर लगने वाला है तो वीडियो को शुशा है कि बुरा जरूर देखेगा बाकि दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से ला तो उसमें भी आप पर कर सकते हैं और उसके टमसें कंडिशन सारी आपको टेलिग्राम पर या फिर इस वाले इमेज में आपर मिल जाएगी तो चलिए चलते हैं अपने प्राइस को ब्रेक करके नीची की तरफ आ गया है जैसे हम लोग ने पहले भी एसंप्शन लिया था कि प्राइस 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 इस दीर आ को टर्श कर सकता है अब यह वाला जो लाइन है जो आपको वाइट कलर में आप दिख रही है यहां पर एक मेजर रिश्टेंस लाइन बन चुकि है बेटकॉन क्लीए और अगर बिटकॉन को वापे से अपसट पूश अप लेना या website जाना है तो इसको at least see इसके अंदर याने की करीबन करीबन 9300 के आसपस यहां पर आना पड़ेगा इसके साथ अगर मैं बात करो तो यहां पर जो volume है वो pure तरीकी से decline हो चुका है जो कि आप clearly spawn में यहां पर देख सकते हैं और इसके साथ जो बड़ा वाला declaration है volume का वो भी यहां पर चालू है तो हम यह कह सकते हैं कि हो सकता है आज रात को या फिर कल सुबह हमें कोई ना कोई breakout या breakdown हमें देखने को मिले क्योंकि हैं पर monthly closing होने वाली एक तारीक को और यहां पर सिर्फ एक दिन का टाइम उसके अंदर बाकी है हाला कि फिला में bitcoin बहुत ज़्यादा बेरिश हमें देखने को मिल रहा है इस्टिल जो बेरिश ना से वह आप देख सकते हैं और यहां पर हमें falling विज जैसा भी complete होता हम मिल सकता है अगर price वापी से आके 9400 को हाँ पर test करता है तो यह एक falling वज जैसा pattern भी हो सकता है यहाँ पर जब को यह वाली white line दिख रही है जिसका मैं color अभी change कर देता हूँ green के अंदर तो यह जो green line है यह basically हमारी एक long term trend line है जो कि लगपक हम लोग ने यहां से 14000 से draw करी थी जो कि अभी तक नहीं टूटी है और इसके बाद भी bitcoin के पास 8500 का इक बहुत अच्छा वाला support है यानि कि अगर मैं बात को तो bitcoin को भी दो चाहिए support दे रही है जिससे कि bitcoin का price नीचे की तरफ अभी drop नहीं हो रहा है और इसको important है 8500 को break करना अच्छे volume के साथ volume से मेरा मतलब है कि करीबन करीबन कुछ इस तरीके का volume हमको चाहिए होगा अगर यह volume यहाँ पर नहीं आता है तो यहाँ पर जो break out है यहाँ जो break down अगर होता है bitcoin का तो वो as a fake out यहाँ पर treat करा जाएगा मैं अभी भी कहूंगा कि market थोड़ा sideways है आप अपने साब से trade का up down कर सकते हैं लेकिन इस चिल यहाँ पर कुछ ज़्यादा momentum हमें देखने को फिलाल में नहीं मिल रहा है तो अभी हम लोग wait करेंगे monthly closing का कि उसमें आप पर क्या चीज़े होती है वही पर गागा दोस्ते हम लोग करिबन की नीचे क्या है उसको फिर एक resistance आप पर देखने को मिला है और अप side में support यहाँ पर रहता है तो यही चीज़ वह पर से continue होगी और उसके बाग तिरह हम कहा सकते हैं जो कि कल मैं आपको live में भी बताया था कि market फिर हो सकता है करीबन करीबन 6,000 से 7,000 की जो range है उसको यहाँ पर टेस्ट कर जाए बट इस चांसे नहीं बने और यह चांसे बनने के लिए हमारे पाद जो बागी के लेवल से जैसे आट यह पांसो उसका ठूटना और ज़्यादा इंपॉर्डन है तो इन लेवल्स को आप थोड़ा सा फोकस हैं पर कर सकते हैं जब तक अभी हमें इस green line के उपर हैं हम यहाँ पर थोड़ा सा जैसा देखने को मिल रहा है और अगर यह प्रॉपरली यहाँ पर complete होता है पैटन तो हमें अपसाइड में breakout मिल सकता है बट इस चिल अभी तक पूरा complete नहीं हुआ है तो हम लोग थोड़ा सा पर वेट करके market के according इस चीश को देखेंगे next अगर बात करें तो यह है दोस्तो CME future gaps के बारे में one day में फिलार मुझे कोई gap देखने को नहीं मिल रही है four hour में भी कोई खास gap नहीं है क्योंकि market आप जो close हुआ था वहीं से start हो गया है तो probably शायद यहाँ पर जो one hour की gap हमें देखने को मिल रही है यहाँ पर price इसको fill करने जा सकता है जो कि अभी currently हम लोग अगर draw करने की कोशिश करें तो हमें 9,220 से 9,190 के असपास हैं पर देखने को मिल रही है तो अगर यह gap fill होती है तो definitely आपके जो order से वह यहाँ पर रख सकते हो और इसके साथ आगे आने वारी जो चीज़े हैं उनको हम यहाँ पर update कर लेंगे next उसे बात के लिए dominance की तो dominance इसको break करके वापस अंदर आ गए थी and still अभी age के उपर hover कर रही तो हमें wait करना पड़ेगा यह dominance आपके क्या काम करती है और अगर one day के साब से देखें तो still यहाँ पर कोई खास momentum नहीं है इस्टिल यहाँ पर choppy zone type का जो momentum में वो चल रहा है जिसमें कि आप इस level को एकसा support यहाँ पर treat कर सकते हो जो की करीबन करीबन 65% की आसपर से आपर आता है अगर यह zone यहाँ पर break होता है तो फिर हम 64% से लेके 63% तक आप ले सकते हैं लेकिन इस zone के उपर जब तक price है या फिज आपको dominance है तो यहाँ पर pumping के chances बने रहेंगे नेक्स हमार पास coin है Ethereum and Ethereum के साथ भी similar formation है जो कि मैं आपको बताया था कि यह हमार पास एक support है जहाँ पर इथरेम फिलाल में बैटा हुआ है जब तक Ethereum इसको break नहीं कर देता at least $218 के level को तब तक हमें कोई भी short की opportunity भी नहीं मिल रही है और इसके साथ बात कर तो volume still decline हो रहा है जैसे कि हम लोग देखते हैं पर आ रहे हैं तो yes यहाँ पर पॉसिबल सेनारियो हैं वो है कि बहुत जल्दी हमें breakout देखने को मिल सकता है इस्टिल यहाँ पर प्राइस है वो $213 के आसपर तक EM ribbon का इससे support मिलने वाला है तो अगर प्राइस नीचे जाके वापि को देखने को मिल रहा है जहां पर कि बहुत ज़्यादा resistance है और तो यहां पर कोई विक आती है तो हम लोग एक शौट के लिए यहां पर प्रिपेर हो सकते हैं और अगर इसके उपर closing हो जाती ही $21 के उपर तो definitely फिर हमें शौट के लिए प्रिपेर नहीं होना है इसे लिए पर बात करें तो volume decline हो रही है इसमें थोड़ा सा time है तो Bitcoin के सासथ इसको भी हमें observe करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि Ethereum किस direction में पर break करता है फिलार में तो भी इसी पूरे range के इंदर घूम रहा है लेकिन अगर यह range यहां से तूड़ के बाहर निकलेगा तो हम शौ सब्सक्राइब लेवल है जो कि $40 का यह तोड़ के price नीचे सीदे $38 तक जा सकता है यहां पर हम sustainability मिलती है light coin के अंदर तो हम अभी target 41 से लेके लगपक $43 के असपा maximum ले सकते हैं लेकिन इस चिल जो range है वो 42.5 के असपास आके रूख रही है next हमारे पास coin है chain link और chain link थोड़ा और draw करे थी इस्टिल यह अभी तक break नहीं हुई है price इसके नीचे गया था लेकिन 3-4 candle में ही price वापिस आके हाँ पर hover कर रहा है जो कि bullish symptom है और अगर यह candle यहाँ पर positively close होती है और कल यहाँ पर एक green candle create होती है तो वापिस हमें market upside में ज्यादा हुआ मिल सकता है जो कि मेरे सब chain coin और binary chain coin file में यह पर तूट चुका है जो इसकी एक mid point था जो कि आप कहा सकते है जो channel formation था वह भी break हो गया और price नीचे की तरफ आ रहा है तो फिलाल में अभी यहाँ पर एक छोटा सा support है जिसको क्या आप observe कर सकते हो अगर price drop करता है तो 14.7 हमारे पास यहाँ पर target होने वाल इस वाले support के नीचे अगर price break हो जाता है जो कि 0.54 है तो फिर हमें exit यहां से होना पड़ेगा next उस हमारे पास coin है XRP एन XRP का falling wish पूरते से fail हो चुका है तो मैं इसको remove कर देता हूँ और क्योंकि अभी यहाँ पर descending triangle था जो कि नीची ते ब्रेक हो गया तो फिलाल में मेरे XRP स sustain नहीं करता है फिर वहाँ पर stable नहीं होता तो इसके नीचे के target को ही यहाँ पर देखके चलूँगा जो कि पहला target मेरे पास होगा 0.15 के असपास तो अगर price अपर speedly गिरता है फिर bitcoin में कुछ भी correction आता है तो अक्सार भी नीचे गिरके 0.15 के असपास यहाँ पर जा सकता है तो इसके उपर पर आफ फोकस आप पर कर सकते हो नेक्स हमार पर पास कोहन है नीओ नीओ फिलाल में थोड़ा सा बचा हुआ है क्योंकि अभी लास्ट इम सपोर्ट पैता सपोर्ट से वापिस bounce back मिला है लेकिन इस्टिल अभी भी कोई upper momentum नहीं आया है upper momentum आने के 11.1 डॉलर 11 11.2 डॉलर को break करना important होगा तो हमें इसके लिए wait करना पड़ेगा कि नियो किस direction में पर movement लेता है और यहीं पर मैं बात करता हूं आप से इस channel की तो फिलार में channel के mid में है जो कि एक अच्छी बात है जहां पर support बन सकता है लेकिन इसका resistance 10.5 डॉलर के आसपार से जो की break होना important अगर नियों को यहां से ऊपर की तरफ जाना है नेक्स हमार पास coin है यहां पर US and US के साथ party खतम हो चुकि हम लोग इस point से ही बात करें कि US की party इतना नहीं ठीक रही है लेकिन इस्टिल यहां पर थोगर सा bullish momentum देखने को मिला है लेकिन मैं wait करूंगा 2.5 डॉलर के break होने का बहुत सारे लोगों ने इसको hold कर रहा है बट इस्टिल एक बुरी खबर है कि price थोड़ा सा नीचे आ रहा है अगर आप इसको थोड़ा सा अलग-अलग formation में देखने की कोशिश करें तो I hope आपको यहां पर एक falling wedge जैसा देखने को मिल जाएगा but falling wedge में important रहेगा कि 0.12 200 के उ को drop करता तो यह खड़ा है पर drop हो सकता है और उसके बाद फिर में इसका जो momentum का आसपास है वो लगवग 0.08 या पर 0.09 के आसपास इसको लेखने आप चल सकता हूं तो अभी हमें wait ही करना होगा वजीरेक्स कोई के यहां पर क्या चीज़े possible हो पाती है next coin और दोस्तों जो हम माइनर सा सपोर इससे देखने को मिल रहा है और अगर इस बार तेजोस 2.24 डॉलर को ब्रेक कर जाता है तो फिर हम तेजोस को नीच आता हुआ देख सकने लगवग 1.80 डॉलर के आसपास तो यह दो चीज़े हैं और बाकि अगर retest करने जाएगा तो 2.5 डॉलर हमाले अपर यहां पर होने वाली है last coin 200 हमारे पास है bitcoin cash and bitcoin cash जिस तरीके से यहां पर drop हो चुका है जो कि हमने last time इसका भी देखा था कि price वापिस आने के बाद यहां पर कर गया है इस्टिल थोड़ा सा उपर आने के कोशिश कर रहा है बट यह resistance level यहां पर बन चुका है तो इसको break करके अ जो भी decisions वो लेंगे नहीं तो फिर अभी हम लोग short के अंदर यहां पर खड़े रह सकते हैं तो बस दोसो यहीत आज के सारे coin मैंने कवर कर लिए अब चलते सिधे अपनी news पर सबसे पहले दोस्तों आप न्यूस दारी है Binance की तरफ से और Binance ने दोस्तों आप पर complete कर लिया ह अभी तक का सबसे बड़ा upgrade जो कि इनके exchange को 10x faster यहां पर बना देता है तो basically Binance ने दो साल बाद जाके अपने exchange में कुछ changes करे हैं उसको upgrade करा है और यह अभी तक का सबसे बड़ा एक आपके साथ अपग्रेड है जो कि CZ ने खुद tweet करके आप बताया है जहां पर कि उन्हें पता है कि हमने अपना जो code उसको rewrite करा है और जो switches है matching engine जो है उसको भी हमने नई language के प्रोग्राम करा है जिससे कि अभी 10x ज्यादा faster हो गया है और अगले आने वाले bull run के लिए यहां पर यह तयार हो चुगा है तो इससे आप एक hint भी समझ सकते हो कि शायद यहां पर एक bull run start होने वाला है शायद इसकी preparation आप पे पीछे से जारी है जो कि बड़े बड़े लोगों को पता है को कि CZ भी आज कल उन बड़े लोगों में आ चाते है बट यह अच्छी बात है कि Binance का system upgrade हो कि है 2x faster तो आपके जो order से अब उनमें कोई ज्यादा problem नहीं आईगी और आप अगले एक महिने में आप पे start हो सकता है विली भू का आप सभी लोग जानते होंगे नहीं चाहते तो आप एक पार ट्विटर पर जाके देख सकते हो वह एक अच्छी analysis वह पे डालते रहते हैं तो उन्होंने आप एक नया price model Bitcoin का हम सभी यह शेयर करा है जो कि यह वाला है आ आप कैसे तो जो ओभी है उसका जो price है जब भी वह इस line के उपर आके hit कर तो जहांप आपको यह bar type का pattern देखने को मिलता है वहां से हमें एक नया bull run देखने को मिलता है जाहे हम बात करें 2012 की 2013 की 2016 की या फिर 2019 की तो अभी वह pattern जो हो वापिस है इस point के उपर आके hit होने वाला है और यह लगबग एक महिने के अंदर है पर hit हो जाएगा तो हम यह कह सकते हैं कि यहां पर इस model के according जो market है वो एक महिने में start कर देगा अपना नया bull run तो आप इस चीज को देख सकते हो हाला कि यह सब surprise models है यह फिर थोड़ी सी strategies है बाट यह हमें past की data को ठुकराए नहीं ज चलती है तो इस चीज को observe करना थोड़ा से important बन जाता है अगली दूसरा पर खबार आ रही है uber angel investor की तरफ से जिन्हों ने यह बताए कि जो 99% जो crypto projects है वो यहां पे गारवेज है और यह चीज बहुत टाइम से हम सभी को पता भी है लेकिन apply नहीं कर पाते हैं और यहां पे clearly बताए जो historical 99% है वो सारी सारे गारवेज है और बचे वे जो 1% है वो यहां पे change कर सकते है वर्ल्ड को लेकिन अगर उनके पास कुछ अच्छा प्रोड़क है जिसको कि वो customer को आपे दे पाए तो obviously इस पूरे ट्यूट में वही सब्सक्राइज चीज दी गई है कोई coin का specifically बताए नहीं किया पर 99% coin से आप जान सकते हो कि कौन कौन से coin घारवेज है अगली दूसरा पर खबर आ रही है crypto research की तरह से जिन्होंने प्रेटिक कराए कि bitcoin आपे 397 के यानि कि almost almost 4 lakh dollar यहां पर जा सकता है by the year 2030 और यहां पर से bitcoin को प्रेटिक नहीं करा है और भी आपर coin से तो करीबन 4 lakh और 2030 में करीबन करीबन यहां पर 5 lakh dollar के असपास bitcoin जा सकता है वैसे ethereum 208 से लेकर बरते बरते 3,500,000 तक यहां पर जा सकता है अब 10 साल एक बहुत बड़ा figure हो जाता है बहुत सरे लोग शायद wait करें या ना करें लेकिन अगर आप एक investor हो तो 10 साल आपके लिए कोई बड़ा trade यहां पर नहीं होने वाला है जुलाई 7 2020 को और इसके अंदर बहुत सारे features मिल जाएंगे जैसे कि काईबर DAO आपको मिल जाएगा ताकि आप community के अंदर KNC token को participate कर सकते हो उनकी governance के अदर KNC token अगर आप hold करते हो तो आप उनको stake कर सकते हो और उसके उपर अपना जो भी benefits से वह आप कमा सकते हो जैसे कि बा benefits और KST को hold करके as a reward भी आपर गीन कर सकते हो तो KNC भी बागी से कोई की जैसे line में लग गया है आप अगर चाहो तो इस project को देख सकते हो क्योंकि प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट है सुबे कल उसके लिए वीडियो आ जाएगी उसको आप चेक आउट कर लेना और अगर डीफ का आपके से टोकन है और यह वाला जो टोकन है यह सबसे फेमस कंपनी का जो कि है compound.org जहां पर क्या आप लाइंडिंग या बॉर्विंग यहां पर करते हो और इस टोकन को सिब OKEX ने ही लिस्ट नहीं करा है OKEX नहीं यहां पर आपको BTC और USDT पेर में लिस्ट करा है इसके सा इंडिया के टाइम के अगरिंग बात को तो धाई बचे से आप पर आ जाएंगे तो आप इसको भी वहां पर ट्रेट कर सकते हों और हाला कि भी डीफाइ का बहुत ज़्यदा बोल भाला है तो आपको अच्छे कुछ रिटन से यहां पर दीखने को मिल सकते हैं अगली दूस कि गवर्मेंट क्रिप्टो को बैंड करेंगी पिछले साल के निए 2019 से वह आपको कम होगा है क्योंकि उसके पीछे बहुत सारे रीजन है कि बहुत सारे स्मार्ट लोग की सिच में इन्वाल्व हैं पिछले साल जो प्रोड़क्त है और इस साल जो प्रोड़क्त में बहुत ज़्यादा डिफरेंसे हैं और यहाँ पर जो राइट परसन से जो कि ड्राफ बिल्कु लीट कर रहे हैं वह हो सकता है कि स्मार्ट पीपल्स हो और गवर्मेंट इसके उपर एक राइट स्टेप लेकर इसको बैंड ना करें और आपने लिए एक बैनिफिशन में आपर यू हो सकता है कि कभी न कभी है हमारे साथ भी पॉसिबल यहाँ पर हो जाए तो यहाँ पर एक कंट्री है जिसका नाम है इसका नाम है लेवनों इनकी जो फानिशेल है यह पूरी तरह से मिल डाउन हो चुका है इनकी करणस यहाँ पर 80% हीज लॉस के अंदर चल रही है यानिकी जो सेंट्रल बैंक के हम उसकी बात कर रहे है और यहाँ पर आया में बेल आउट सैटल इसका करने की सोच रहा है तो यहाँ पर क्या हुआ कि इनकी जो करणसी वह वैसी डीकरेश हो जा रही थी अकॉरिंट डॉलर और करीबन करीबन 8,000 यहाँ पर यूस डॉलर के यहाँ ड लेबान इन्होंने यहाँ पर जिलाए अब आयम जो वह इस सेंटर बैंक को देख रही है कि क्या कर जाए क्या नहीं कर जाए और यहाँ पर जो एक्कुमिलेटर लॉस है वह 170 ट्रिलियन पाउंड के आसपस पहुँच गया है हलाकि पाउंड कुछ जादा ही मुझे लग रह है वह पूरी तरगी से धह गया है और लेबनों शाथ पहली कंट्री है इसके बाद आपको वैनन सुलो और इनके भी देखने को मिल चाहेंगे बट हो सकता कि आने वाले फ्यूचर में हमें और भी चीज़िए देखने को मिल सके और इसका में कॉस कही ना कहीं घूनके एनप पर टाइम पर आप मिल सके तो बस दोसो मैं मिलता अपस अगली वडियो कुछ रहें टेस्टिंग वीडियो कसा तब तक लिए वा ग्रेट डेए और बाई बाई